Hello everyone, I am Jyoti Jha and welcome to NCERT the mind. तो आज हम लोग पढ़ेंगे Class 1 की Hindi Workbook Chapter 2 aam ki kahani. तो इसे पढ़ने से पहले अगर आपने अभी तक मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से NCERT THE MIND को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और पास में दिए गए bell icon को भी प्रेस कर दीजिए ताकि ncert से रिलेटेड सारे वीडियोज़ आपके पास समय से पहुंचती रहे। और बच्चों, अगर आपने aam ki kahani Chapter अभी तक नहीं पढ़ा है तो इसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है, आप वहां से निकाल के भी उसे पढ़ सकते हैं। तो चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं वर्कबुक। तो इसमें देखिए पढ़ो कहानी। तो पहले हम कहानी पढ़ लेते हैं। तो इस कहानी में देखिए क्या होता है। तो इसमें जो देखिए इस कहानी में एक लड़की और एक कौवे ने पेड़ पर लगा पका आम देखा। उसके बाद देखिए आम देखकर लड़की ने सोचा इसे तोड़ा जाए। उसने अपने भाई को पका हुआ आम दिखाया। उसके भाई ने आम पर गुलेल से निशाना साधा। कौवा उन्हें ध्यान से देख रहा था। जैसे ही आम टूटा, कौवे ने अपनी चोंच से आम लपक लिया। दोनों भाई बहन कौवे को आम ले जाता देख उदास हो गए। आगे बढ़ते ही कौवा मधुमक्खियों के छत्ते से टकरा गया। मधुमक्खियां कौवे को डंक मारने लगी। आम कौवे के घोंसले में जा गिरा। पेड़ पर बैठी गिलहरियों ने आम देखा। एक गिलहरी घोंसले से आम उठा लाई। इतने में अंडे टूट गए और कौवे के बच्चों ने काव काव का शोर मचाना शुरू कर दिया। गिलहरी के हाथों से आम छूट गया। आम गिरा नीचे। अरे यह आम कहाँ गिरा? आम गिरा आदमी की पगड़ी में। लड़की ने आम उठा लिया। उसका भाई खुश होकर अपनी गुलेल का कमाल देखने लगा। तो इस तरह से ये कहानी था। तो चलिए अब हम लोग इसका प्रश्नोत्तर बनाते हैं। तो देखिए यहाँ पे है कि वाक्य पूरे करो। तो आपने जो कहानी में पढ़ा उसी से आपको यहाँ पे वाक्य पूरे करने हैं। तो यहाँ देखिए जैसे यहाँ बॉक्स में दिया गया है तो इसे आपको भरना है। तो इसमें देखिए लड़की ने पेड़ पर एक क्या देखा था? आम देखा था। तो यहाँ हम आम लिखेंगे। इसके बाद है कौवा बहुत चालाक था। आम कौवे के घोंसले में गिरा। मधुमक्खियाँ कौवे को डंक मारने लगी। एक गिलहरी ने आम को घोंसले से उठा लिया। तो इस तरह से हम खाली जगह भर देंगे। और देखिए फिर है कि किसने क्या किया। तो देखिए आम देखा तो लड़की और कौवे ने।
और उसके बाद आम तोड़ा, किसने तोड़ा? तो लड़के ने। उसके बाद आम लपका तो कौवे ने। और उसके बाद आम उठाया गिलहरी ने और आम खाया लड़की ने। तो इस तरह से लिखेंगे। और उसके बाद है कि कौन कहाँ था, सही उत्तर से मिलाओ। तो इसमें देखिए सही उत्तर से मिलाना है। तो इसमें देखिए आम, आम कहाँ था? तो पेड़ पर, तो हम पेड़ पर इसमें हम मैचिंग करेंगे। उसके बाद है मधुमक्खियाँ, तो मधुमक्खियाँ छत्ते में। उसके बाद अंडे, तो अंडे घोंसले में। उसके बाद गिलहरियाँ तो पेड़ के ऊपर, आदमी पेड़ के नीचे। तो इस तरह से सारे को मैचिंग कर लेंगे। उसके बाद है पढ़ो, समझो और लिखो। तो यहाँ देखिए आपको समझना है। तो जैसे है कि लड़की, तो लड़की का क्या हो जाएगा? लड़कियाँ, तो हम लड़कियाँ लिखेंगे। फिर है गिलहरी, तो गिलहरी का गिलहरियाँ, यानी कि बहुत सारी गिलहरियाँ। एक है तो एक के अनेक हो गए, यानी कि आपको समझना है, उसके बाद लिखना है। पगड़ी, पगड़ी का पगड़ियाँ। उसके बाद देखिए लड़का, तो लड़का का लड़के। अंडा, अंडा का अंडे। छत्ता, छत्ता का छत्ते। तो इस तरह से हम लिखेंगे। उसके बाद है कि सही शब्द पर घेरा लगाओ। तो इसमें देखिए जैसे आम पक्का या पका था, तो क्या लिखेंगे? पका। तो सही क्या होगा? पका। तो पका में हम घेरा लगाएंगे, तो यानी कि आम पका था। इसके बाद है कि लड़के या लड़की ने आम तोड़ा, तो किसने तोड़ा? लड़के ने आम तोड़ा, तो हम यहाँ पे लड़के में घेरा लगाएंगे। फिर एक कौवा छत्ते या पेड़ से टकराया, तो किससे टकराया? छत्ते से टकराया, तो छत्ते में घेरा। उसके बाद है कि अंडों से गिलहरी या कौवे के बच्चे निकले, तो किसके बच्चे निकले? तो अंडों से गिलहरी या कौवे के बच्चे निकले, तो यानी कि क्या होगा? कौवे के बच्चे निकले, इसमें घेरा लगाएंगे। और उसके बाद देखिए कि आम कौवे या लड़की ने खाया, किसने खाया? तो आम लड़की ने खाया, तो लड़की में घेरा लगाएंगे। तो इस तरह से सारे में हम घेरा लगाएंगे इसी तरह से। उसके बाद है उत्तर लिखो। तो यहाँ पे देखिए कि लड़की ने क्या देखा, तो क्या देखा? लड़की ने आम देखा, तो आम लिखेंगे। उसके बाद है लड़के ने आम कैसे तोड़ा, तो गुलेल से तोड़ा। उसके बाद है कि कौवे को डंक किसने मारे, तो मधुमक्खियाँ। के बाद घोंसले से आम किसने उठाया, तो गिलहरी ने उठाया। के बाद है कि गिलहरी ने आम कहाँ गिरा दिया? तो कौवे के घोंसले में। इसके बाद इस कहानी में तुम्हें सबसे समझदार कौन लगा? तो कौन लगा? लड़की लगी, तो लड़की लिखेंगे। उसके बाद है कि कहानी में कौन-कौन था, ठीक का निशान लगाओ। तो आपने कहानी पढ़ा तो इसमें आपको समझ में आ गया होगा कि इस कहानी में कौन-कौन था, कौन-कौन से पात्र थे। तो हम लिखेंगे, उसमें आपको सही का टिक लगाना है। तो देखिए लड़का था तो इसमें हम लड़का में टिक लगाएंगे, लड़की थी इसमें टिक, आदमी था इसमें टिक, उसके बाद कौवा था इसमें टिक, उसके बाद गिलहरी था इसमें टिक, बस और कोई नहीं था तो सारे इसमें टिक लगाएंगे जो जो इस कहानी में थे। तो इस तरह से बना लेंगे हम। उसके बाद है यहाँ पे कि बिंदु जोड़कर कौवे का चित्र बनाओ, चित्र में रंग भी भरो। तो यहाँ देखिए बच्चों, आपके बुक में भी इसमें जो है ना ये कौवा बना होगा और इसमें बिंदु होगा, सारे में डॉट डॉट को जोड़ के आपको इसका जो है ना चित्र बनाना है। बिल्कुल सारे को जोड़ देना है और उसके बाद उसमें कलर भी भरना है। तो ये देखिए ये कौवा का चित्र बनके तैयार है। कलर करने के बाद बहुत अच्छा लगता है। तो इस तरह से आपको भी कलर कर लेना है। तो आपका ये चैप्टर कंप्लीट हो चुका है। तो आपको कैसा लगा पढ़ के मुझे ज़रूर बताइए कमेंट करके। और अगर अच्छा लगा हो आपको मेरा पढ़ाना तो मेरे चैनल को ज़रूर लाइक सब्सक्राइब कीजिए और पास में दिए गए bell icon को भी प्रेस कर दीजिए ताकि मेरे सारे वीडियोज़ आपके पास समय से पहुंचती रहे। और अगर आप कहीं भी समझने में प्रॉब्लम होता हो तो आप मुझसे कमेंट के द्वारा भी पूछ सकते हैं। तो चलिए बच्चों, मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए bye, take care, thanks to watch my video.